कि असलाम अलेक्तों ग्योंड कैसे आप सब अम्हीदें आप रिटार कोंगे तो आज मैं आप तेले वीडियो लेगा हूँ हो टोड़ीड वर्टसेफ अकॉंट वर्टसेफ अकॉंट को आप किस तरह डेलीड कर सकते हैं उतको आप अपने नमबर से वर्टसेफ को अगर खतम क करना चाहते हैं तो वह आपकी तरह उसको खतम कर सकते हैं तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं वीडियो को स्टार्ट करने इस पहले चैनल को लाइक कर दें सब्सक्राइब करते हैं और बैल आइकान को फ्रेस करते हैं ताकि हर आने वाली मेरी वीडियो आप तक पहुंच सकें तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं जैसा कि हमने वर्टसेप के अकॉंट को डिलीट करना है तो मैं वर्टसेप को ओपन करता हूं अपने तो यह देखिए मैंने अपने WhatsApp ओपन किया है तो इस तरह मैं जाता हूँ WhatsApp की Setting पर यहां से Open करना है इसको 3D डिजिट को तो इसकी Setting पर जाना है यहां तो Setting पर जाके तो आपने यहां पहले नमबर भी आपको मिलेगा option तो इस पर क्लिक करना है आपने तो जब आप account पर जाएंगे तो last पर आपको मिलेगा option delete my account तो delete my account पर आपने क्लिक करना है क्योंकि हमने WhatsApp के अपने account को delete करना है तो यह देखें मेरे पास आ रहा है option deleting your account विल तो वो बता रहे हैं कि अगर आप अपना आपका जाएंगे और आपका जो बैक अपड्राइव में पढ़ाएं वह भी आपका डिलीट हो जाएगा तो इस चीज़ को आपने मद्द नजर रखके इसको डिलीट करना है तो जैसा कि मेरा कंट्री पाकिसान है तो पाकिसान को स्लेक्ट करूंगा और यहां मैं अपना नंबर डालूंगा तो मैं अपना नंबर डाला है तो मैं डिलीट में अकाउंट पर क्लिक करता हूं तो इसके बाद स्लेक्ट है रीजन तो आपने इसको रीजन देनी होती है कि आप अपना अकाउंट किस तरह क्यों रीड करना चाहते हैं तो आपने यहां रीजन लिखनी है यहां से आप उपन करेंगे तो आपको आसमुक्तलिफ रीजन आ जाएंगी तो इसमें से आप जो भी आपना करना चाहते हैं select तो कर दें तो let's suppose मैं कर देता हूं I am changing my device तो मैं changing my device पे click कर देता हूं तो अगर आप कोई उसको WhatsApp को message देना चाहते है improvement के लिए तो वह भी आप यहां type कर सकते हैं अगर आपको WhatsApp एरर दे रहा हो WhatsApp एरर आप जो है वह एरर दे रही हो या कोई भी इस तरह का issue हो तो वह आप यहां लिख के WhatsApp को send कर सकते हैं तो WhatsApp उसको review करेगा तो उस problem को solve कर पाएगा तो जैसा कि मैंने reason अपने लिखती है तो अब मैं करता हूं इसको delete my account पे click तो यह मेरे पास आया है option डिलीट प्रोसीट तो डिलीट यूर अकॉंट डिलीटिंग यूर अकॉंट इस पर्मनेंट यूर डेटा अकॉंट भी रिकवर्ड इफ यूर एक्टिवेट यूर वर्ट्सप अकॉंट इन फ्यूचर दिस इन इक्रूड यूर तो वह बता रहा ह तो मेरा अकॉंट अब डिलीट हो रहा है तो यह देखें मेरा अकॉंट जो वर्ट्सप का अकॉंट जो वह डिलीट हो चुका है तो इस तरह आप अपना वर्ट्सप का जो अकॉंट है वह इसको डिलीट कर सकते हैं तो यह थी आज की मेरे वीडियो वीडियो अच्छी लग झाले झाले झाले।